Subscribe now and press the bell icon.
नमस्कार दोस्तों, आप सबों का स्वागत है। तो दोस्तों आज कुछ गणित से बात करते हैं। गणित में दोस्तों जैसे कि पहले ग्रुप डी में 10 प्रश्न से कम पूछा जाता था, लेकिन अब है दोस्तों कि ग्रुप डी में 30 प्रश्न भी मैथ से यानी कि गणित से कर दिया। तो दोस्तों आप सभी अगर परीक्षा दिए होंगे तो आपको पता होगा कि कितना समय मिलता है और उतने समय हम कितना क्वेश्चन को बना पाते हैं। मुश्किल से दोस्तों आज आज 100 प्रश्न में तेज से तेज विद्यार्थी 80 प्लस, जो 80 प्लस नहीं जा पाता है, क्योंकि दोस्तों समय और वह भी दोस्तों कंप्यूटर पर सवाल बनाना पड़ता है। तो उसके लिए दोस्तों इस तरह का प्रश्न को देखते ही जवाब देना है दोस्तों। तो वैसा प्रश्न जितना है दोस्तों, प्रश्न उस तरह का लाए हैं जो कि देखकर सवाल को पढ़ करके जवाब दे सकते हैं बिना कलम उठाए। तो दोस्तों इस तरह से करने के बाद आपका मैथ पूरा पकड़ में आ जाएगा। तो दोस्तों आपको बता दें कि 90 मिनट 90 मिनट यानी कि दोस्तों आपको डेढ़ घंटा समय मिलता है, यानी कि दोस्तों आपको 90 मिनट मिलता है, यानी कि डेढ़ घंटा में आपको 100 प्रश्न को बनाना पड़ता है दोस्तों। तो बताइए कि दोस्तों एक प्रश्न पर कितना टाइम यानी कि कितना समय लग रहा है, यानी कि एक प्रश्न पर दोस्तों आपका 35 से 40 सेकेंड, 35 से 40 सेकेंड लगता है। तो दोस्तों इस तरह से देखते हुए ऐसा प्रश्न लाए हैं जो कि आपका मैथ पकड़ में आ जाए। तो प्रश्न है, पाँच हजार रुपये की राशि पर आठ प्रतिशत की दर से तीन वर्ष के लिए साधारण ब्याज क्या होगा। जब भी दोस्तों साधारण ब्याज पूछे तो करना क्या है, सुनिए ध्यान से। रुपया कुछ भी दिया रहे, आठ हजार, दस हजार, पाँच हजार, छः हजार, चार हजार, तीन हजार, जो भी दिया रहे दोस्तों, और आपका दर दिया रहेगा और आपको वर्ष दिया रहेगा, तीन चार पाँच छः वर्ष जो भी रहे। तो करना क्या है, इस तरह का सवाल बनाने के लिए तुरंत मन में बना सकते हैं दोस्तों बिना पेन उठाए हुए, लेकिन समझना पड़ेगा। तो समझिए दोस्तों इस प्रश्न का उत्तर कोई सूत्र नहीं। आप क्या करिए, पाँच जितना रुपया दिया रहेगा दोस्तों उतना लिख लीजिए, पाँच हजार लिख लिए। अब दोस्तों करा है ये आठ प्रतिशत की दर से, आठ प्रतिशत की दर से दोस्तों तीन वर्ष के लिए, तो क्या करेंगे हम, आठ प्रतिशत को तीन बार जोड़ देंगे। आठ प्रतिशत को क्या करेंगे, तीन बार जोड़ देंगे दोस्तों, यानी कि दोस्तों जब जोड़ेंगे तो टोटल कितना हो जाएगा, या इससे आप गुना भी कर सकते हैं, तो आठ तिया चौबीस हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे चौबीस प्रतिशत हो जाएगा। टोटल कितना जोड़ के हो जाएगा, चौबीस प्रतिशत हो जाएगा दोस्तों। तो यहाँ पे चौबीस अब बटे चौबीस, चौबीस बटे लिख लीजिए दोस्तों, चौबीस बटे एक सौ। अब इसे क्या करिए, कटा दीजिए, ये डबल जीरो और ये डबल जीरो कट गया, तो आपका बच गया कितना, पचास गुना ये चौबीस बच गया दोस्तों, ये चौबीस उतार लीजिए यहाँ पे। अब इसे गुना कर दीजिए तो कितना हो जाएगा, पाँच चौके बीस, बीस किलो जीरो, अब बाकी दो, पाँच दूनी दस दो बारह, यानी कि एक जीरो ये वाला दोस्तों उतार लीजिए इस पर, यानी कि हो गया दोस्तों आपका बारह सौ। तो बारह सौ ऑप्शन ए बिल्कुल सही दोस्तों। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है दोस्तों, आप देख रहे हैं स्क्रीन पर, प्रश्न है यदि एक वृत्त की त्रिज्या चौदह मीटर हो तो इसकी परिधि क्या होगी। तो दोस्तों इस प्रश्न को देखते ही आपको जवाब दे देना चाहिए। तो दोस्तों वृत्त का जो परिधि होता है वह होता है टू पाई आर होता है, टू पाई आर होता है। तो दोस्तों आप जानते हैं कि त्रिज्या आर होता है। तो चलिए दोस्तों बहुत ही आसान सवाल है। तो टू गुना अब पाई का मान बाईस बटे सात और गुना आर का मान कितना है चौदह। तो देखिए दोस्तों बन गया सात दूना चौदह, तो बाईस दूनी कितना हो गया दोस्तों चौवालीस, बाईस दूना चौवालीस, यानी कि दो गुना चौवालीस, तो कितना हो जाएगा दोस्तों अट्ठासी हो गया, इसका अट्ठासी हो गया। तो इस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन बी बिल्कुल सही है। देखते हैं दोस्तों इसको मन में बना दीजिए, क्योंकि आपको इस तरह का प्रश्न का सूत्र याद रहना चाहिए। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है दोस्तों आप देख रहे हैं, पाँच हजार से बड़ी संख्या कौन सी है जो तिहत्तर से ठीक ठीक विभाजित हो जाएगा। तो दोस्तों कह रहा है कि पाँच हजार के ऊपर यानी कि पाँच हजार से जो बड़ी संख्या है वह कौन सा है जो तिहत्तर से ठीक ठीक से विभाजित हो जाए, एकदम पूरा पूरी विभाजित हो जाए। तो आप इसमें दो तरह का बना सकते हैं दोस्तों। पहला कि इसमें सब में दोस्तों आपको तिहत्तर से भाग देना पड़ेगा, या तो दोस्तों डायरेक्ट क्या करिए इसमें पाँच हजार में पाँच हजार में दोस्तों आप तिहत्तर से भाग दे दीजिए। जब दोस्तों इसमें तिहत्तर से भाग दीजिएगा आपका तो आ जाएगा आपका अड़सठ पॉइंट उनचास, अड़सठ पॉइंट उनचास आ जाएगा, यानी कि दोस्तों लगभग में आपका आ जाएगा कितना उनहत्तर आ जाएगा। अब जो ये उनहत्तर आया दोस्तों, अब ये उनहत्तर को क्या करिए आप गुना कर दीजिए तिहत्तर से, तो इसको जब गुना करिएगा दोस्तों तो आपका आ जाएगा पाँच हजार सैंतीस, पाँच हजार सैंतीस आ जाएगा। बस कुछ नहीं था दोस्तों, तो आपका ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। करना क्या था दोस्तों, पाँच हजार में इससे भाग दीजिएगा तो कितना आ जाएगा आपका पॉइंट में आएगा, तो उसको आप उसको एक पूरा पूरी मान मान लीजिएगा। इसको भाग देने के बाद अड़सठ पॉइंट उनचास आता है, तो इसको हम पूरा मान लें उनहत्तर, और उनहत्तर गुना तिहत्तर कर देंगे दोस्तों, तो आपका पाँच पाँच हजार सैंतीस आ जाएगा। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न दोस्तों आप देख रहे हैं, एक मिनट बारह सेकेंड एक घंटे का कितना प्रतिशत है? यानी कि दोस्तों एक मिनट है, एक मिनट में दोस्तों कितना सेकेंड होता है? साठ सेकेंड होता है। और ये यह जो है दोस्तों इसको जोड़ दीजिए बारह, यानी कि कितना हो गया? बहत्तर सेकेंड हो गया, बहत्तर सेकेंड हो गया दोस्तों। तो बहत्तर सेकेंड अब बटे ये जो घंटा है दोस्तों, घंटा एक घंटा में कितना होता है? साठ मिनट होता है, एक घंटा में साठ मिनट होता है। फिर दोस्तों इसको हम सेकेंड में बदलेंगे तो छत्तीस सौ सेकेंड हो जाएगा, तो यहाँ पे हम साठ लिख दिए। अब दोस्तों गुना कर दीजिए प्रतिशत के लिए, एक सौ से गुना पर कर दिया प्रतिशत के लिए। अब ये जीरो और ये जीरो कटा दीजिए, तो अब दोस्तों देखिए कट गया ये दोनों जीरो। अब छच्छा मतलब छत्तीस हो गया, तो छत्तीस दूना बहत्तर, यानी कि दोस्तों दो प्रतिशत हो गया। ध्यान से देखिए दोस्तों, तो इस प्रश्न का उत्तर हो गया आपका ऑप्शन ए, बिल्कुल सही है। क्या किए थे? एक मिनट है, एक मिनट का यानी कि साठ सेकेंड और बारह सेकेंड, बहत्तर सेकेंड हो गया। तो बहत्तर बटे और इसका एक घंटा का कितना होता है? छत्तीस सौ सेकेंड, तो छत्तीस सौ सेकेंड आप लिख लीजिए और गुना एक सौ कर दीजिए। तो चलिए अब ये डबल जीरो ये डबल जीरो कट गया, छत्तीस दूना बहत्तर यानी कि दो प्रतिशत हो गया। ये सौ से गुना इसलिए किया क्योंकि प्रतिशत हमें निकालना था, प्रतिशत में बदलना था, तो दो परसेंट आया। तो ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है दोस्तों, आप देख रहे हैं छह संख्याओं का औसत आठ है, उसमें से कौन सी सातवीं संख्या जोड़ी जाए कि उनका औसत दस हो जाए। तो दोस्तों यह प्रश्न भी आपको पढ़ते ही आंसर दे देना चाहिए। तो करना है क्या है दोस्तों, इसमें छह संख्या है और आठ औसत है, यानी कि दोस्तों योग निकालने के लिए क्या करते हैं, इन दोनों को गुना करेंगे तो मेरा योग निकल जाएगा, यानी कि जितना संख्या है उतना औसत के साथ गुना करेंगे तो मेरा क्या निकलता है दोस्तों, आप सभी जानते होंगे कि योग निकल जाएगा। तो चलिए छः गुना आठ ये मेरा योग निकल गया। उसमें कहता है कितना संख्या बढ़ाई जाए, एक संख्या बढ़ाई जाए तो सातवीं संख्या जोड़ी जाए, तो सातवां संख्या जोड़ देते हैं दोस्तों, इसमें एक्स मान लेते हैं उसे बराबर। अब जब तो इतना हो गया तो सात संख्या बढ़ रहा था तो सात संख्या हो गया, और इसका औसत कितना हो जाता है दोस्तों दस। तो करना क्या है दोस्तों, अब इधर गुना करिएगा तो कितना हो जाएगा, अड़छाक अड़तालीस, अड़तालीस अब प्लस एक्स अब बराबर कितना हो गया इधर सत्तर। अब दोस्तों एक्स बराबर सत्तर में, एक्स बराबर सत्तर, एक्स बराबर सत्तर में माइनस करिएगा अड़तालीस, अड़तालीस माइनस करिएगा तो आपका कितना बच जाएगा दोस्तों, आपका बच जाएगा बाईस, बाईस आंसर आ गया दोस्तों। बहुत ही आसान सवाल था, ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। क्या किए एक बार फिर से ध्यान से देखिए, जो संख्या है दोस्तों यानी कि योग निकालने के लिए क्या करते हैं, संख्या गुना औसत, तो छः गुना आठ, अब प्लस एक, एक सातवां संख्या बढ़ाना था तो एक बढ़ा देते हैं एक्स, अब बराबर इधर, इधर क्या हो जाएगा, जब सात एक्स हो गया गुना दस, इसलिए किए क्योंकि दोस्तों यहाँ पे यह सात संख्या हो गया और सात संख्या का मतलब औसत दिया है दस, तो इसका भी योग हो जाएगा और इधर का भी योग हो गया, तो अड़छाक अड़तालीस अब प्लस एक्स अब बराबर इधर हो गया सत्तर। अब दोस्तों सत्तर में घटाएंगे अड़तालीस कितना जाएगा बाईस, तो ऑप्शन ए बिल्कुल सही है दोस्तों। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है दोस्तों, प्रथम दस सम संख्याओं का औसत क्या होगा? दस सम संख्याओं का औसत क्या होगा? तो दोस्तों इस प्रश्न को बनाने के लिए आपके पास आपको एक सूत्र याद होना चाहिए। वह सूत्र है दोस्तों n into n plus one अब बटे एन। तो दोस्तों इस पर आराम से सवाल बन जाएगा। एन मतलब दोस्तों लास्ट वाला संख्या, तो कितना संख्या करा दोस्तों दस करा है, तो दस गुना, और जब यहाँ दस बैठाएंगे दोस्तों कितना जाएगा दस एक ग्यारह हो जाएगा, तो ग्यारह अब बटे एन, तो दस था दोस्तों तो दस बैठा लीजिए, तो ये दस ये दस कट गया, तो कितना बच गया आपका ग्यारह बज गया। ध्यान से देखिए दोस्तों ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। क्या किया इस सूत्र पर बैठाएं, एन मतलब लास्ट वाला संख्या, एन प्लस वन अब बटे एन, तो क्या किया दस गुना इसको यहाँ पे जोड़िएगा तो कितना जाएगा ग्यारह अब बटे दस, एन के जगह बैठा दिए तो ये दस ये दस कट गया, बच गया आपका ग्यारह। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। ग्यारह सही था ऑप्शन नंबर डी। तो अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न देख रहे हैं दोस्तों आप कि यदि फोर पे पावर एक्स बराबर रूट अंडर टू पे पावर थ्री वाई, सबसे पहले आपको घातांक करने का एक सूत्र याद होना चाहिए। जैसा कि दोस्तों ए पे पावर है यहाँ पे एम बराबर बी पे पावर है एम, अगर आपका पावर बराबर होता है तो आपका ए बराबर बी हो जाएगा। अगर दोस्तों ए पे पावर मान लिया जाए एन है बराबर ए पे पावर आपका एम है, यानी कि अगर आपका घात यानी कि पाव ये आधार जो कि समान है तो आपका ऊपर वाला यानी कि पावर क्या हो जाएगा समान हो जाएगा। तो चलते हैं दोस्तों इसी सूत्र पर बनेगा। तो चलते हैं, तो इसको दोस्तों हम ऐसे लिख सकते हैं दो पे power two x two x लिख सकते हैं बराबर, और इसको दोस्तों दो पे मतलब दो पे पावर थ्री वाई पे इसे इसका रूट का मान क्या हाफ होता है, तो यहाँ पे हाफ हम उतार लिए।
तो अब देख रहे हैं दोस्तों कि दोनों का क्या हो गया, ये घात यानी कि आधार क्या हो गया, बराबर हो गया। तो दोस्तों वही सूत्र जैसा कि सूत्र बताए थे दोस्तों, तो ये जब बराबर हो गया तो अब आपका आ जाएगा टू एक्स बराबर यहाँ हो जाएगा थ्री, थ्री बटे टू वाई हो जाएगा। अब दोस्तों क्या करना है, तो अगर आप कोना कोनी गुना करिएगा तो कितना हो जाएगा दोस्तों, तो x बराबर हो जाएगा आपका तीन बटे चार, तीन बटे चार, तीन बटे चार वाई, तीन बटे चार वाई, यानी कि दोस्तों आपका आ गया x बराबर तीन बटे चार वाई हो गया, तीन बटे चार वाई हो गया। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है दोस्तों। एक बार आप फिर से समझ लीजिएगा पीछे करके। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न है आपका x का 25 प्रतिशत कोमा y का 40 प्रतिशत के बराबर है तो x और y का अनुपात क्या होगा। तो दोस्तों इस तरह का प्रश्न बनाने के लिए क्या करेंगे, x का मतलब का मतलब गुना, तो 25 बटे एक सौ बराबर अब क्या है y का, तो y गुना चालीस बटे एक सौ। तो दोस्तों आप सभी जानते हैं कि बराबर में सामने सामने कट जाता है, बराबर में सामने सामने कटता है और कोना कोनी गुना होता है। तो ये सौ और ये सौ कट गया। ध्यान से देखिए दोस्तों, जब ये दो, ये सौ और ये सौ कट गया, अब दोस्तों ये भी कट जाएगा, पछः पच्चीस और आठ पंच चालीस। तो अब आपका आ गया पाँच एक्स बराबर आठ वाई आ गया। तो दोस्तों अब जो आ गया ये एक्स का मान हो गया आठ और ये y का मान हो गया पाँच, y का मान हो गया पाँच। तो अब आपका निकालना था x अनुपात y, तो कितना हो जाएगा यहाँ पे आपका ये पाँच हो गया और ये आठ हो गया, यानी कि दोस्तों सॉरी दोस्तों ये आठ हो जाएगा और ये पाँच हो जाएगा, आठ और पाँच हो जाएगा, ये पाँच हो जाएगा दोस्तों, क्योंकि y का मान कितना है पाँच है, y का मान कितना है पाँच है और x का मान कितना है आठ है। तो x और y, x अनुपात y यानी कि x का मान कितना आया था आठ और y का मान कितना आया था पाँच, तो आठ अनुपात पाँच आ गया। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही दोस्तों। आप नहीं समझे तो पीछे एक बार करके समझ लीजिए। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न देखिए दोस्तों, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। प्रश्न है यदि a अनुपात b बराबर तीन अनुपात चार तो सिक्स ए प्लस बी अनुपात four A plus five B का मान कितना होगा। तो दोस्तों इस तरह का प्रश्न बनाने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले दोस्तों हम इसे उतार लेते हैं। कितना दिया हुआ है छः ए प्लस बी, तो चलते हैं दोस्तों इसको जोड़ लिए और अनुपात है तो अनुपात दे दिए। उसके बाद कितना है फोर ए प्लस फाइव बी। तो चलिए अब दोस्तों आप देख रहे हैं कि ए का मान कितना है तीन, ए का मान कितना है तीन और बी का मान कितना है चार। तो चलते बैठा दीजिए दोस्तों, तो छः गुना ए का मान कितना था तीन, अब प्लस अब बी का मान कितना है, बी का मान चार है तो चार बैठा दीजिए। तो चलिए ये हो गया आपका। अब अगला देखते हैं दोस्तों, चार गुना ए का मान कितना है तीन, अब प्लस अब फाइव गुना बी का मान कितना है चार। तो क्या करिए आप दोस्तों, तो छोटी अठारह, अठारह चार बाईस, तो ये हो गया बाईस अनुपात इधर हो गया चार तिया बारह, अब पाँचों के बीस, कितना हो गया बत्तीस। अब क्या करिए दोस्तों, इसको कटा दीजिए, तो सोलह दूना बत्तीस और ग्यारह दूनी बाईस, तो ग्यारह अनुपात आ गया आपका सोलह, ग्यारह अनुपात सोलह। ध्यान से देखिए दोस्तों, अगर नहीं समझे तो फिर से एक बार देख लीजिए। तो देखिए दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, ग्यारह अनुपात सोलह। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर देखिए दोस्तों, यह प्रश्न जो कि है दोस्तों आपका तीन चार टाइप से बनेगा। तो जैसा कि दोस्तों सवाल देख रहे हैं, यदि ए अनुपात बराबर सात अनुपात नौ और बी अनुपात सी छः अनुपात सात हो तो ए सी का मान क्या होगा। तो दोस्तों पहला बात, अगर ए सी पूछ रहा है तो करना क्या दोस्तों, देखिए ये सवाल जो बनेगा आपको तीन चार टाइप से बनेगा। तो चलते हैं दोस्तों, पहला टाइप बता रहे हैं, ए अनुपात बी कितना दिया हुआ है सात अनुपात नौ, उसके बाद दोस्तों बी अनुपात सी बराबर कितना दिया हुआ है आपका, आ, दिया हुआ दोस्तों बी अनुपात सी कितना है छः अनुपात सात, अनुपात सात है। तो करना क्या है दोस्तों, ये दोनों बी बराबर है तो इधर भी हमको बी वाला बराबर करना है। तो बराबर करने के लिए क्या करेंगे, उल्टा के गुना कर देंगे, इसे गुना कर देंगे छः से और इसे गुना कर देंगे नौ से। लेकिन दोस्तों अनुपात में, अनुपात में जब भी कुछ करते हैं तो सभी में होता है, तो इसमें भी नौ से गुना होगा और इसमें भी छः से गुना होगा, क्योंकि इसके बगल वाला को छः से गुना कर रहे थे। अब देखिए दोस्तों, अब ये दोनों जो है कि बराबर हो गया, नौ छक्की चौवन इधर भी हो गया और इधर भी नौ छक्की चौवन हो गया। तब दोस्तों आपका देखिए यहाँ पे तीनों मान निकल जाएगा, ए अनुपात बी अनुपात सी, यानी कि तीनों मान ए का मान कितना जाएगा यहाँ छः सत्ते बयालीस, क्योंकि इसको छः से गुना किए थे तो छः सत्ते बयालीस अनुपात, अब बी का मान तो दोनों बराबर है दोस्तों चौवन चौवन, तो यहाँ पे चौवन हो जाएगा। और उसके बाद दोस्तों सी का मान तो यहाँ नौ सत्ती तिरसठ, ये वाला सी का मान हो जाएगा नौ सत्ती तिरसठ। अब दोस्तों क्या करना है, हमें पूछ रहा था इस प्रश्न में ए और सी, अगर तीनों का मान पूछता तब तो ये तीनों सही है दोस्तों, अगर कटने वाला है तो कटा देते हैं, लेकिन यहाँ पूछ रहा है ए और सी, तो ए और सी कितना है, बयालीस अनुपात तिरसठ है, बयालीस अनुपात तिरसठ है। तो दोस्तों ये कट रहा है, कटा दीजिए, इक्कीस दूनी बयालीस और इक्कीस तिया तिरसठ, यानी कि दो अनुपात तीन आ गया। तो दोस्तों यह हो गया दो अनुपात तीन, ऑप्शन ए बिल्कुल सही है दोस्तों। अब देखिए दोस्तों टाइप थ्री में दोस्तों बहुत ही आसान तरीका है, इस तरह का जितना भी सवाल आएगा दोस्तों आप इसे बना सकते हैं। तो देखिए क्या करना है, ए अनुपात बी बराबर कितना दिया हुआ है, सात अनुपात नौ दिया हुआ है। उसके बाद दोस्तों बी अनुपात सी कितना दिया हुआ है, इसमें क्या करना है, एक बढ़ा करके एक छोड़ के लिखना है, छः अनुपात कितना लिख देंगे, सात। अब क्या करना है, सामने वाला को लिखना है, यानी कि दोस्तों इसका नौ का सामने वाला इधर नौ हम लिख देंगे और इधर दोस्तों ये सामने वाला अनुपात दे करके छः लिख देंगे। अब दोस्तों यहाँ पे आपका तीनों मान निकलेगा, जो पूछेगा वह लिख देना ए बी और सी, ए अनुपात बी अनुपात सी बराबर हो जाएगा। देखिए इसको गुना करिएगा नौ, सॉरी दोस्तों छः सत्ते बयालीस अनुपात नौ छक्की चौवन अनुपात और इधर हो गया नौ सत्ती तिरसठ। देखिए दोस्तों डायरेक्ट निकल गया। तो आपका ए और सी का मान पूछा था, तो ए और सी का मान देखिए दोस्तों आ गया बयालीस अनुपात सी। जब दोनों कटाइएगा तो दो बार इक्कीस दूना बयालीस और इक्कीस तिया तिरसठ। तो दोस्तों देखिए आपका ऑप्शन ए बिल्कुल सही दोस्तों। तो दोस्तों अगर आपको अच्छा लगे तो कमेंट जरूर करिएगा दोस्तों। और दोस्तों आज पहली बार था, हाथ यानी कि पेन बढ़िया से काम दोस्तों बैठ नहीं रहा है, तो हम कोशिश करेंगे अच्छे से बैठाने के लिए। अगर नहीं होगा दोस्तों डायरेक्ट आपके सामने आकर के बोर्ड पे सवाल बताना शुरू करेंगे। अगर दोस्तों अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक तो जरूर कर दें दोस्तों। जय हिंद, जय भारत। तो।